हेलो हाय नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सबके हालचाल? आशा करता हूँ सब अपने जीवन में स्वस्थ, मस्त और व्यस्त होंगे और SK Study Academy यूट्यूब परिवार के साथ अपनी तैयारी को और बेहतर बना रहे होंगे। जैसे आपने सी ई टी ट्वेल्थ और सी ई टी ग्रेजुएशन के लिए टॉप एम सी क्यू सीरीज चलाई थी, उसी की तर्ज पर हम लेके आए हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके यूट्यूब परिवार SK Study Academy यूट्यूब परिवार आपके लिए लेके आए हैं पशु परिचर के लिए टॉप एम सी क्यू सीरीज। और ये क्वेश्चन ऐसे होंगे, इतने महत्वपूर्ण हैं कि वो सीधे एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। इसलिए आप इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए कि आपके कितने क्वेश्चन इनमें से सही हो रहे हैं। तो बिना समय गंवाए चलते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है, ऐतिहासिक स्थल जाबालीपुर का आधुनिक नाम क्या है? जालोर, सिरोही, नागौर या जैसलमेर? इन चारों जिलों में से बताना है दोस्तों आपको कि इन चारों में से किसका नाम जाबालीपुर ऐतिहासिक स्थल के रूप में रखा गया था। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, जालोर। आपको, आपको कमेंट सेक्शन में यह बताना है कि जाबालीपुर कौन से शासक के दौरान जालोर का नाम रखा गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। किसी दिए गए धातु की तार की विद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करती है उसकी लंबाई पर, उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्र पर, उसकी आकृति पर, उसके पदार्थ की प्रकृति पर। इसका सही उत्तर बताना है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, उसके पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है कि किसी तार का विद्युत प्रतिरोधकता क्या है। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, जब हम सेब को टुकड़ों में काटते हैं तो कुछ समय के बाद सतह का रंग भूरा हो जाता है, यह क्या है? भौतिक परिवर्तन है, यह रासायनिक परिवर्तन है, यह भौतिक और रासायनिक परिवर्तन दोनों है, या फिर या तो भौतिक परिवर्तन या रासायनिक परिवर्तन कोई नहीं है। इसमें से आपको सही उत्तर बताना है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, यह एक रासायनिक परिवर्तन है जिसमें कुछ चेंजेस होता है, जिसमें अपनी अवस्था चेंज होती है, वो रासायनिक परिवर्तन के अंदर माने जाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पुराने चित्रों को संरक्षण किस ऑक्सीकारक के द्वारा किया जा सकता है? H two S, H two P O four, H two O two, H three O. इसका सही उत्तर बताना है आपको। इसका सही उत्तर होगा option B, H two P O four एक ऐसा ऑक्सीकारक है जिसमें पुराने चित्रों का संरक्षण किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। जब एक धातु पानी के साथ अभिक्रिया करती है तो वह कौन सी गैस निकालती है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन या हाइड्रोजन? इसका सही उत्तर बताना है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, हाइड्रोजन। जब एक धातु पानी के साथ अभिक्रिया करती है तो हाइड्रोजन गैस को उत्सर्जित करती है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ।
निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आपको जैसे मैंने कहा सत्य, असत्य और हाँ नहीं, इस पर आपको पहले अंडरलाइन करना है ताकि आपका क्वेश्चन गलत ना हो। मैग्नीशियम आतिशबाजी, यूरेनियम परमाणु बम, potassium electric bulb, zinc galvanisation या गैल्वनीकरण। इसका सही उत्तर बताना है आपको। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन मैग्नीशियम आतिशबाजी के यूज में किया जाता है, ये सही है। यूरेनियम परमाणु बम में यूज किया जाता है, जिंक गैल्वनाइजेशन के यूज में किया जाता है, लेकिन पोटेशियम है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सी, पोटेशियम को इलेक्ट्रिक बल्ब में यूज नहीं किया जाता है। आपको ये बताना है कि इलेक्ट्रिक बल्ब में कौन सा धातु यूज में किया जाता है। बढ़ते हैं आज के अंतिम प्रश्न की तरफ। अंतिम प्रश्न है, 18 कैरेट सोने में होता है। आप जैसे हम सुनते हैं कि आपको सोना लेने जाना है, जाता, जाना है तो 22 कैरेट का ले या 18 कैरेट का, उसमें कंफ्यूजन होता है। तो प्रश्न ये कह रहा है कि 18 कैरेट के सोने में कितना प्रतिशत सोना होता है? पहला है 50% सोना, 18% सोना, 60% सोना या फिर 75% सोना। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, 18 कैरेट सोने में 75 ग्राम या 75% सोना होता है। तो ये था आज का अंतिम प्रश्न दोस्तों। मिलते हैं पशु परिचर टॉप एमसीक्यू के नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और SK Study Academy YouTube परिवार के साथ अपनी तैयारी को बेहतर करिए। Thank you.